हेलो गाई, इस आज के वीडियो में हम बताने बाले हैं कि जोमारा BOT2X 5G Phone है तो BOT2X 5G Phone की सेटिंग्स पे जाकर जोमारे फॉन में आप्शन्स आता है कि आप कैसे अपने फॉन की सेटिंग्स पे जाकर फोन की स्क्रीन पे कोई भी एड्स वेर आपके फोन की स्क्रीन पे शो हो रही है या आपके स्क्रीन पे कोई भी एड्स वेर आपके फोन पे आती है तो आप इस एक स्क्रीण एड़् को बात कर सकते हैं और क्यासे कि स्क्रीण इड़् को स्टॉप कर सकते हैं स्क्रीण कیں और इस तो आज मलत आने कोई की स्क्रीन की आइड्स लगारे को बंद कैसे कर सकते हैं वीडियो स्टार्ड करने से पहले हमारे चैनल को लाइप करें सब्सक्राइब करें और साथ महीं बेल आइकन दबाने ना भूलें तो वीडियो स्टार्ड कर लेते हैं तो आप देख सकते हैं कि आइकन शो हो रहें तो आपको swipe करना है swipe करती ही all icons open हो जाएंगे जिस में से आपके पास option आता है settings का click करते ही settings अपन हो जाएगे तो screen की ads लगा रहे हैं को आप बंद कैसे गर सकते हैं तो simply settings show हो रही है तो आपको app settings पे जाना है जाना से यह और apps को open देना है तो जिस भी apps की ads होती है screen पे आ रही है फिर यह शो हो रही है आपके phone में बार बार तो इसको बंद कैसे कर पाएंगे तो आप देख सकते हैं जैसे आपके पास यह browser ब्राउसर है या browser इसकी ads screen पे शो हो रही है बार बार तो इसका data आपको clear कर देना है जिससे आपकी browser इसकी ads है आपकी screen पे शो नहीं करेंगी तो data clear कर इसके भी ads को बंद कर सकते हैं और फिर भी बंद नहीं हो रही है तो back करके जैसे apps पे जाते हैं तो आपको special app access settings पर जाएगी display over 10 पे जाकर आपको जो chrome browser होगा इसमें जो भी apps होगा उसका जो मतलब allow app जैसे on है तो आपको off करना जिससे आपकी ads बंद हो जाएंगी तो इस तरही से screen ads को बंद कर सकते और screen पे show होने से रोख सकते हैं आप privacy पे जाकर ads की जो भी settings होती है तो इस तरही से भी apps को बंद कर सकते अपने phone में और आप उसका यूजब कर पाएंगे तो आपको वीडियो चलेए लाइक करें सब्सक्राइब करें और साथ महीं बैल आइकन दबाना ना भूलें थैंक यू